हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है knowledge TV पर। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ये इंपॉर्टेंट drawing. इस drawing में आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी भाई। अभी तक आपने अगर knowledge TV को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आपको मिलने वाली है यहाँ पर ऐसी वैल्यूबल वीडियोस। अभी ज़्यादा टाइम ख़राब न करते हुए मैं सीधा drawing की बात करता हूँ। हमारे यहाँ पे इसमें क्या क्या दो व्यू दे रखे हैं। एक यहाँ पे देखेंगे, एक ये व्यू है, ये है इसका फ्रंट व्यू और ये इसका सेक्शन व्यू है भाई। दो व्यू दे रखे हैं, ये सेक्शन व्यू है, ये फ्रंट व्यू है। दोस्तों इस drawing में एक गलती भी है, वो गलती अगर आप पकड़ पा रहे हैं तो आपकी drawing काफ़ी हद तक अच्छी है, आप अच्छा drawing रीड कर लेते हैं। लेकिन अगर आपको इसमें वो गलती पकड़ में नहीं आ रही है तो आपको भाई मेरी वीडियोस देखनी पड़ेंगी, अगर आपको आपके स्किल्स बढ़ानी है तो। और ये वीडियो देखने के बाद में आपको पता चल जाएगा गलतियां आदमी कब पकड़ पाएगा, जब उसके बेसिक्स क्लियर होंगे। बेसिक्स क्लियर कब होंगे? जब वो knowledge TV पे वीडियो देखेगा manishswami की, ठीक है। अभी बात करता हूं पहले इसके फ्रंट व्यू की। फ्रंट व्यू में हमें क्या क्या दे रखा है। सबसे पहले ये जो बड़ा डायमीटर देख रहे हो आप, ये सर्कुलर लाइन है, ये कौन सा डायमीटर है? ये वाला डायमीटर है। इसी का सेक्शन व्यू है भाई, इसको काट करके इधर दिखा रखा है, मैं बताऊंगा किस तरह से काटा है, लेकिन साथ साथ बताता जाता हूं कि कौन सा डायमीटर क्या है। फ्रंट व्यू में हमें जो बड़ा दे रखा है, जो बाहर का डायमीटर होता है उसको बोलते हैं ओडी, आउटर डायमीटर, बाह्य व्यास, ठीक है। ये कितना दे रखा है, इसकी जो वैल्यू दे रखी है यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये लाइन खींच रखा है, बोल रहा है क्या, फाई का सिंबल दे रखा है। जहां भी फाई का सिंबल दिख जाए समझ जाओ डायमीटर की बात कर रहा है। इसका जो व्यास है 75 है, साथ में इसकी टॉलरेंस दे रखी है, टॉलरेंस प्लस माइनस 0.5, पॉइंट फाइव मतलब प्लस में पॉइंट फाइव, पिचहत्तर से पॉइंट फाइव प्लस में हम जा सकते हैं, माइनस में पॉइंट फाइव हम जा सकते हैं इसकी मशीनिंग के टाइम पे। मतलब 74.5 से लेके 75.5 तक इसकी मशीनिंग करके हम बना सकते हैं। इसके बीच में इसको कंट्रोल करना है, इतना वेरी ये कर सकता है। इसकी टॉलरेंस हमें दी है। टॉलरेंस के लिए एक स्पेशल वीडियो बनने को मांगता भाई, वो मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए, जल्द ही टॉलरेंस के लिए स्पेशल वीडियो भी आ जाएगी, ठीक है। दूसरा डायमीटर, पहला ये क्लियर हो गया आपको, बाहर वाली ये ओडी है। सेकंड डायमीटर ये, ये सेकंड जो डायमीटर है ये आप देख रहे हैं, ये सेकंड डायमीटर ये वाला डायमीटर है जो यहां पे दे रखा है। डायमीटर 60 प्लस में 0.15 माइनस में 0, मतलब इसकी जो टॉलरेंस है सिर्फ प्लस में है। 60 से लेकर 60.15 तक आप इसको बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, एक चीज आपको देखने को मिली होगी, ये लाइन डॉटेड है, ये लाइन डॉटेड नहीं है। क्यों, क्या आप बता सकते हैं? क्योंकि मैंने आपको बताया जब थिक लाइन जो ड्राइंग लाइंस होती हैं, जो मोटी लाइंस होती हैं, अगर वो हैं तो उसका मतलब ये है कि जब हम किसी व्यू में उस पार्ट को देख रहे हैं, उसकी जो लाइंस, जो उसकी बाउंड्री हमें क्लियरली विजिबल हो रही है, उस व्यू में दिख रही है, उसको तो इस लाइन से शो करते हैं। जो उस व्यू में नहीं दिख रही है उसको डॉटेड लाइन से शो करते हैं। ये हिडन लाइन होती है, छुपी हुई, मतलब इस व्यू में नहीं दिख रही है। वो कैसे भाई? ये इधर से ये वाला व्यू, जब हम इसके सेक्शन काट के ऐसे करेंगे तो ये इधर हो जाएगा। एक्चुअल में क्या है कि अगर आप यहाँ से ऐसे देख रहे हैं ना, तो क्या होगा, आपको ये वाला डायमीटर दिखेगा, छोटा छोटा वाला डायमीटर ये रहा। उसके बाद आपको ये डायमीटर दिखेगा 25 का टैप वाला, ये वो डायमीटर ये रहा। उसके बाद ये, ये थर्टी एम एम इसकी ये ओडी दिखेगी थ्रेड की, ठीक है। उसके बाद आपको पीसीडी वाला डायमीटर दिखेगा, वो पीसीडी वाला डायमीटर ये है। उसके बाद ये वाला डायमीटर, ये वाली आईडी। अब ये सारी चीज़ें तो क्या है, इधर से दिख रही हैं, ये भी दिख रहा है, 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 और ये ओडी भी दिख रही है। लेकिन ये वाली आईडी क्या है कि इसके पीछे हो गई, इस साइड है भाई। अगर इधर से देखता तो क्लियर विजिबल होती, लेकिन इधर से हमको नहीं दिख रही है। तो ये क्या हुआ, ये फीचर इस व्यू में नहीं दिख रहा है, हिडन हो गया, तो इसको क्या है, डॉटेड लाइन से शो किया है। तो इससे हमें पता चल रहा है कि ये किस तरह से हिडन फीचर शो किया जाता है ड्राइंग के अंदर, हिडन लाइंस का कैसे यूज किया जाता है, ठीक है। ये वाला डायमीटर कितना दे रखा है, सिक्सटी एम एम। यहाँ पे हमको इतना क्लियर हो गया आपको, ठीक है जी। नेक्स्ट जो दे रखा है आपको ये वाला, यहाँ पे देखिए ये डॉटेड करके दे रखा है, ये, ये, ये जो लाइन है ये एक इमेजिनरी लाइन है, काल्पनिक लाइन है, इसको बोलते हैं पीसीडी। क्या बोलते हैं भाई, PCD. P for pitch, C for circle, D for diameter, pitch circle diameter. ये एक ऐसी लाइन होती है जैसे ये तीन होल यहाँ पे दिए हुए हैं, इन तीनों होल के सेंटर से गुजर के जाती है। ये जो तीनों होल की जो पोजीशन होगी ना, किस डायमीटर में ये तीनों होल बन रहे हैं, वो ये डायमीटर है। कितना है डायमीटर, 50 यहाँ पे दे रखा है। ये देखो ये एरो दे रखा है यहाँ से यहाँ तक, ये जो डायमीटर है ये 50 एम एम का डायमीटर है भाई, ठीक है, 50 एम एम डायमीटर है, ठीक है। अब हमें क्या दे रखा है यहाँ पे देखेंगे आप, एक ये डिटेल दे रखी है लीडर लाइन से। ऐसी जो लाइन दे रखी होती है उसको लीडर लाइन बोलते हैं। क्या है, तीन।
तीन holes, three holes, diameter six, भाई छः छः एम एम के तीन होल है, इसने लिख के बता दिया, ये रहे। ठीक है जी, समझिए। यहाँ पे एक चीज आपको नहीं देखने को मिलेगी, ये क्या है, क्या है भाई? ई क्यू यू एल, इसका मतलब है इक्वल, एस पी इसका मतलब है स्पेस, मतलब ये जो तीनों बने हुए हैं ये इक्वल स्पेस पे हैं भाई, 120 120 डिग्री पे। मेरे को कैसे पता चला 120 डिग्री पे? सर्किल में कितना जो टोटल बनता है एंगल कितना होता है एक सर्किल में 360 डिग्री, उसमें तीन होल हैं, तो सीधी सी बात है भारतीय 36, 360 डिग्री इस तरह से हो गए। ठीक है जी, इक्वल स्पेस के ऊपर है इसलिए इसको दे रखा है इक्वल एस पी। ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर है। अब आगे आते हैं भाई, ये जो डब्बा दे रखा है ना, इस डब्बे को बोलते हैं फीचर कंट्रोल फ्रेम। ये कोई भी फीचर की डिटेल हमको बताता है ड्राइंग के अंदर, फीचर कंट्रोल फ्रेम, उसमें उसको किस तरह से पढ़ते हैं भाई, ये किस फीचर की बात कर रहा है, यहाँ से ये लीडर लाइन दे रखा है, ये इस फीचर की बात कर रहा है, इस होल की बात कर रहा है, इस होल के लिए क्या कह रहा है, इस होल की जो पोजीशन है वो 120 माइक्रोन वेरी कर सकती है, यहाँ पे दे रखा है 0.12 वेरी कर सकती है A and C, datum A और सी के रेस्पेक्ट में। ये डेटम ए है, ये डेटम सी है। डेटम कहाँ दे रखा है, डेटम ए हमको मिलेगा यहाँ पे, ये रहा डेटम ए, और ये जो आप देख रहे हैं ये है डेटम सी। डेटम सी कहाँ पे, इसकी आईडी में जो 60 एम एम वाली दे रखी है। डेटम ए कहाँ पे, जो इसका फेस है, जो इस जॉब का फेस है वहां पे डेटम ए है। इसके बारे में आपको डिटेल में आगे बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको पता चला फीचर कंट्रोल फ्रेम किस तरह से पढ़ते हैं। This feature position should be within 0.12 120 micron में respective to datum A and datum C, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब आगे क्या दे रखा है, ये जो आप देख रहे हो डायमीटर, ये जो बड़ा वाला डायमीटर देख रहे हो भाई, ये जो डायमीटर 75 वाला है उसके ऊपर देखिए ये लीडर लाइन से क्या बोल रहा है, इस लाइन से बोल रहा है कि यहाँ पे फिर से फीचर कंट्रोल फ्रेम, इस फीचर की बात कर रहा है। ये फीचर गोल गोल देख रहे हो भाई, ये जो सिंबल होता है ये सर्कुलरिटी का सिंबल होता है। Circularity, this feature circularity should be within 0.2, 200 micron के अंदर अंदर इसकी सर्कुलरिटी होनी चाहिए। सर्कुलरिटी क्या होती है भाई, एक ट्रू सर्किल से, एक ट्रू सर्किल मतलब जो पूरा पूरा 360 डिग्री का है, ट्रू सर्किल से ये कितना वेरी कर सकता है, इसकी जो सर्कुलरिटी कितनी वेरी कर सकती है, मैक्सिमम जो वेरी कर सकता है वो कितना है, 200 माइक्रोन हमको यहाँ पे दे रखा है भाई। ये जो gd&t के टर्म्स हैं इनके लिए अलग से वीडियो बनेगी भाई। यहाँ पे अगर बनाऊंगा तो यही वीडियो 2 घंटे का हो जाएगा और आप भी बीच में छोड़ छोड़ के चले जाएंगे, परेशान हो जाएंगे मेरे भाई। इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है।
ओके, अब क्या बच रहा है, ये देखिए सेक्शन लाइन। सेक्शन लाइन को पहचानना सीख लो। जहां पे भी सेक्शन लाइन दिखे वो इस तरह की होती है। सेक्शन लाइन की खासियत होती है उसके एक तो किनारे मोटे होते हैं, किनारे मोटे होते हैं और एक डैश छोटा एक डैश बड़ा, फिर छोटा फिर बड़ा, उनके बीच में जो गैप है वो बराबर रहता है, ये गैप बराबर है, ठीक है। किनारे इनके मोटे होते हैं, साथ में आपको ऐसे एरो उनके मिलेंगे, एरो साथ में मिलते हैं, ठीक है। और उसका नाम होता है, ये जो है एक्स एक्स सेक्शन का नाम क्या है, एक्स एक्स सेक्शन जो कटा है एक्स एक्स सेक्शन है, यहाँ पे काट के दिखाया है, ठीक है। अब सेक्शन कट किस तरह से किया है, इसने क्या किया, इस drawing में एक गलती भी है भाई, आप पहचानो, अगर आपको पहचान आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। पकड़ में आया कुछ अभी तक समझ आया? नहीं आया तो मैं अभी आपको बताता हूँ क्या है। सेक्शन कट किया यहाँ से बीचों बीच एक सेक्शन लाइन, मैंने आरी ली, इस पार्ट को यहाँ से कट किया ऐसे करके दो टुकड़े कर दिए, दो अलग अलग टुकड़े हो गए, एक ये टुकड़ा एक ये टुकड़ा, दो टुकड़े हुए। अब ये एरो क्या बोल रहा है भाई, ये इधर का एक नंबर टुकड़ा है ये मुझे नहीं देखना, क्योंकि ये एरो से बोल रहा है ये दो नंबर टुकड़ा है इसको देखना, ये एरो बोल रहा है। दो नंबर टुकड़ों को हम देखेंगे, इसको बीचों बीच से काटे तो इस तरह का दिख रहा है, इसको आप ऐसे कर लो, ठीक है, इस तरह का दिखाई दे रहा है। इस पार्ट को आप ऐसे कर लेंगे तो अब क्या है कि अब काटने के बाद में इसने क्या किया, यहाँ पे दिखाने के लिए हम ऐसे देख रहे हैं, इसको यहाँ पे दिखाने के लिए ऐसे कैसे घुमा दिया, ठीक है, समझ आया सेक्शन। अब ये हैचिंग, ये जो तिरछी लाइनें होती है ना, इनको बोलते हैं हैचिंग। हैचिंग कहाँ पे शो करते हैं, जैसे मैंने आरी तो ले ली भाई, आरी लेकर इसके मटेरियल को काटा, मटेरियल जब काटता हूँ तो क्या होता है, कुछ एरिया ऐसा होगा जहां पे मेरी आरी को प्रॉपर मटेरियल मिलेगा, यहाँ तक मटेरियल मिला, आगे ये होल आ गया, यहाँ पे क्या है कि आरी हवा में चलेगी, यहाँ पे मटेरियल नहीं मिलेगा, तो यहाँ के एरिया को क्या है खाली करके शो कर दिया, देखो, ठीक है। और बात करिए आईडी वाले हिस्से की, यहाँ पे मटेरियल नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी आईडी बनी हुई है, मटेरियल कटा हुआ है, तो यहाँ पे भी देखो व्हाइट दिखा रखा है। जहां जहां सेक्शन लाइन मटेरियल को टच करके जाती है वहां वहां आपको हैचिंग मिलेगी। इससे आपको क्लियरली पता चलेगा कि कहाँ पे मटेरियल है, कहाँ पे जो है, कहाँ पे जो है होलो बना हुआ है, ठीक है। ओके, अब आपको पता चला कि किस तरह से सेक्शन व्यू शो करते हैं, कैसे हैचिंग दिखाई जाती है, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर हो गई। अब इसमें एक गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है? वो ये गड़बड़ है भाई, जिसने भी ये ड्राइंग बनाई उसने गलती से ये गलती कर दी। क्या गलती कर दी? जब सेक्शन लाइन आप यहाँ से कट कर रहे हैं तो इस होल से गुजर के जा रही है, यहाँ पे तो हैचिंग आ रही है बराबर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इस होल से काट के गुजरी, इस होल से काट के गुजरी, यहाँ पे नीचे आ रही है, इधर कोई होल है नहीं है, वो दोनों होल इस साइड में हैं, तो यहाँ पे ये होल कहाँ से आ गया मेरे भाई? यहाँ पे कोई सेक्शन लाइन किसी होल को काट के ही नहीं जा रही, तो यहाँ पे कैसे होल आ गया? ये चीज़ यहाँ पे गलत है। ऐसी चीज़ें आपको ड्राइंग में पहचाननी है, आपको पता चलेगा, ठीक है। जब आपके बेसिक्स क्लियर होंगे तो ये चीज़ें आप आराम से पता कर पाएंगे कि भाई ये कैसे होती हैं, ठीक, ओके। अब आ जाते हैं हम सेक्शन व्यू की तरफ। सेक्शन व्यू में हमें अभी क्या क्या देखना है, हैचिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया, सारे जो डायमीटर्स हैं वो यहाँ पे बता रखे हैं, ठीक है। पहले और जो बचे हुए डायमीटर्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले छोटा डायमीटर, ये वाली जो आईडी है यहाँ पे दे रखा है डाया 20, साथ में उसकी टॉलरेंस दे रखी है प्लस में पॉइंट वन फाइव माइनस में जीरो जीरो, बीस पॉइंट वन फाइव तक ये डायमीटर बन सकता है, ठीक है। ये जो आप सिंबल देख रहे हैं ये सिंबल है आर ए का, रफनेस एवरेज। ये सिंबल कहीं पे भी दिख जाए, ये रफनेस एवरेज का सिंबल है, इसके लिए भी भाई अलग से वीडियो बनेगी। रफनेस एवरेज इस सरफेस की कितनी सरफेस है और रफनेस है उसका जो एवरेज है वो है 6.3, 3.2, 1.6, ये अलग अलग है और उसके जो पर्पज है उसका जो यूज है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सरफेस रफनेस मांगते हैं, ठीक है, ठीक है जी, हो गया। अब बात करें इससे बड़ा डायमीटर हमें क्या दे रखा है 25। ये देख रहे हो यहाँ पे एक ग्रूव कटा हुआ है, under cut, thread relief, under cut जो है ये कितना है 25, डाया 25 का, 25 एम एम का ये डायमीटर है, ठीक है जी, 25 एम एम डायमीटर हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये क्या दे रखा है, M thirty into two point five, M thirty, M four metric thread, metric thread कटेगी यहाँ पे एम थर्टी की, जिसकी पिच कितनी है 2.5 की पिच है, थ्रेड की पिच दे रखी है 2.5, ठीक है, थ्रेड की पिच हो गई 2.5। ओके, थ्रेड के बारे में आप समझते होंगे, अगर नहीं समझ में आता थ्रेड वगैरह क्या होती है तो मुझे बताना भाई। जो मशीनिंग ऑपरेशन है उनके लिए भी अलग से एक वीडियो बनाएंगे हम आपके लिए, ठीक है। और क्या क्या दे रखा है, डायमीटर सारे क्लियर हो गए, ठीक है, सारे डायमीटर्स क्लियर। बात करें लेंथ की, कौन कौन सी लेंथ दे रखी है, इसकी जो टोटल लेंथ है यहाँ से यहाँ तक टोटल लेंथ 40 एम एम दे रखी है, 40, साथ में उसकी टॉलरेंस है प्लस में zero minus point one two.
माइनस में पॉइंट वन टू है, प्लस में ज़ीरो है, ठीक है। यहाँ से ये जो आईडी बनी हुई है, अंदर ये आईडी देख रहे हो, ये जो आईडी बनी हुई है इसके आगे से यहाँ से लेके और इसका जो लास्ट पॉइंट है यहाँ तक की जो लेंथ है वो दे रखी है बत्तीस एम एम यहाँ पे, ठीक है। तो ये कितने की हुई, ये आठ एम एम की बची। कैसे पता चला, टोटल चालीस है भाई, उसमें से बत्तीस ही है तो आठ एम एम ये आईडी की डेप्थ हो गई, ठीक है। समझ आ रहा है, क्लियर हो रहा है, क्लियर हो रहा है ना, मजा आ रहा है ना? तो भाई वीडियो के लास्ट में कमेंट कर दियो देख के, क्योंकि आपका कमेंट मुझे मोटिवेशन देता है, ठीक। ये लेंथ हो गई। उसके बाद में इस वाले फेस से लेके यहाँ तक की ये जो फेस है, यहाँ तक की जो लेंथ है वो 20 एम एम दे रखी है, साथ में टॉलरेंस है, प्लस में one one two point one two, एक सौ बीस माइक्रोन प्लस में है, माइनस में जीरो जीरो, मतलब सिर्फ एक साइड में ही इसकी टॉलरेंस है, यूनिलैटरल टॉलरेंस है। टॉलरेंस के बारे में भी वीडियो बनाऊंगा। टॉलरेंस दो तरह की होती है, unilateral tolerance and bilateral tolerance, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे ये जो लेंथ है, ये जो इसकी डेप्थ है, ये दे रखी है तीन एम एम, तीन एम एम डेप्थ दे रखी है, ठीक है जी। और हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे ये जो ग्रूव बना हुआ है, थ्रेड रिलीफ बना हुआ है, इसकी भी डेप्थ दे रखी है तीन एम एम। सारी चीजें क्लियर हो गई, हाँ जी। अब इसके जी डी एन टी के टर्म्स बचे हैं, क्या क्या बचा है जी डी एन टी वाला। सबसे पहले इसके डेटम्स देते हैं। डेटम क्या होता है भाई? डेटम एक रेफरेंस होता है जिसके रेस्पेक्ट में हम पार्ट की मशीनिंग करते हैं और जब उसका क्वालिटी इंस्पेक्शन होता है तब उनको एज ए रेफरेंस हम यूज करते हैं। वो एक तल होता है, एक रेफरेंस होता है जिसके रेस्पेक्ट में हम पार्ट मेजर और मशीनिंग करते हैं, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है, ये लाइन देख रहे हो आप, ये लाइन इस पार्ट के फेस की लाइन है। इसके ऊपर जब ऐसा सिंबल आपको दिखाई दे, यहाँ से भरा हुआ और उसके साथ में डंडा, तो ये डेटम का सिंबल है। ये डेटम ए है, ठीक है, डेटम ए है। यहाँ पे एक चीज और दे रखी है, एक सीधा सी माइनस जैसा चिन्ह, ये सीधी लाइन है, इसका मतलब ये कह रहा है कि भाई ये सीधा होना चाहिए, और सच में ऐसा है। इसको बोलते हैं straightness. ये जो सिंबल है straightness का सिंबल है, straightness का सिंबल है, कितना मांगा, 0.02, 20 माइक्रोन इसकी straightness होनी चाहिए, ठीक है। सीधी सी बात है, ये इतना सीधा होना चाहिए, इसमें कोई डेटम रेस्पेक्ट की जरूरत नहीं है। straightness के लिए डेटम रेस्पेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, जबकि parallelism के लिए डेटम रेस्पेक्ट की जरूरत पड़ेगी। straightness फ्लैटनेस दोनों के लिए डेटम रेस्पेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। ओके, अभी आगे आते हैं। ये जो आप सिंबल देख रहे हैं, एक होल इसके ऊपर होल, एक होल इसके ऊपर होल, दो डायमीटर ऊपर नीचे बने हुए हैं। ये सिंबल किसका है? ये सिंबल है कंसेंट्रिसिटी का। किसका सिंबल है? कंसेंट्रिसिटी।
नाम से पता चल रहा है भाई, ये एक सेंटर है, मेरा एक होल यहाँ पे है, मेरा एक होल यहाँ पे है, दो होल बने हुए, इन दोनों होल का सेंटर ये एक ही सेंटर है। जब हम मशीनिंग करेंगे तो इनमें क्या है कि थोड़ा सा वेरिएशन रहेगा, इनका जो एक्चुअल जो सेंटर है उन दोनों से इन इसका जो सेंटर, इसका सेंटर और इस सेंटर, इसका सेंटर दोनों कितना वेरी कर रहे हैं आपस में, दोनों का अगर सेंटर एक ही है बिल्कुल जीरो जीरो, तो इसकी कंसेंट्रिसिटी भी बाई जीरो जीरो हो जाएगी। अगर सेंटर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है तो वहीं उसकी क्या हो जाएगी कंसेंट्रिसिटी, ठीक है। ये कितना वेरी कर सकते हैं, पॉइंट वन वेरी कर सकता है डेटम बी के रेस्पेक्ट में। डेटम बी आपको कहाँ दे रखा है, डेटम देखिए ये सी दे रखा है यहाँ पे, ये जो आईडी है ना इसमें तो यहाँ पे डेटम सी है और जो डेटम बी है वो ये है। अब ये क्या बोल रहा है, ये वाला जो फीचर है, ये जो देख रहे हो आप, ये वाला फीचर है, इसकी कंसेंट्रिसिटी तो किस किस की, एक तो ये डायमीटर, डायमीटर 25 वाला और डायमीटर 20 वाला, इन दोनों का जो सेंटर है ना ये भाई एक ही रहना चाहिए। और वेरिएशन कितना हो सकता है, मैक्सिमम पॉइंट वन हो सकता है। कितना हो सकता है, पॉइंट वन वेरिएशन हो सकता है। ये होती है कंसेंट्रिसिटी, एक ही सेंटर होना चाहिए भाई इनका, ठीक है। कंसेंट्रिसिटी आपको समझ आई। यहाँ पे सेम वही डेटम सी दे रखा है, इस आईडी में ये डेटम सी है। कंसेंट्रिसिटी मांगिए डेटम बी के रेस्पेक्ट में, इसी के रेस्पेक्ट में इसका सेंटर और ये जो आईडी है इसका सेंटर, दोनों का सेंटर क्या है, एक ही होना चाहिए। वेरिएशन कितना अलाउड है, 80 माइक्रोन, 0.08, ठीक है, डेटम बी के रेस्पेक्ट में, ठीक है। आपको डेटम ए बी सी तीनों डेटम पता चल गए। आगे क्या चीज दे रखी है हमको, ये दो लाइनें, ऐसी लाइनें दिख जाएं, ये होता है parallelism. Parallelism, parallelism कितना वेरी कर सकता है, 0.05। कहाँ का, इस, इस फेस का parallelism 0.05 वेरी कर सकता है डेटम ए के रेस्पेक्ट में। ये वाले फेस, इसका डेटम लेके और फिर इसका parallelism चेक करेंगे आप। Parallelism, अब यार दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, अगर मैं चाहूँ तो इसको दो घंटे तक खींच सकता हूँ, क्योंकि ये एक एक टॉपिक आधा आधा घंटा तक आप चला सकते हैं, कैसे इनको चेक करते हैं, कैसे ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो अभी मैं बस आपको इतना बता देता हूँ, इस फेस के रेस्पेक्ट में जो parallelism इस वाले फेस का कितना वेरी कर सकता है, 50 माइक्रोन वेरी कर सकता है। इनके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं, ठीक है। हो गया parallelism, ओके। आगे चलते हैं भाई, आगे क्या दे रखा है, perpendicularity.
जैसे कि सिंबल है, सिंबल से पता चल जाएगा भाई ये एक सरफेस है, उसका परपेंडिकुलर होना चाहिए 90 डिग्री। कितना परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलरिटी मांगी है डेटम ए के रेस्पेक्ट में। कहाँ पे? ये वाला डेटम बी है, ये रहा, कौन सा, ये आईडी, इस आईडी पे ये डेटम बी बना हुआ है, ये आईडी पे डेटम बी, इस ये इसकी जो परपेंडिकुलरिटी हो सकती है वो कितनी हो सकती है, मैक्सिमम 20 माइक्रोन वेरी कर सकती है, किसके रेस्पेक्ट में, इस फेस के रेस्पेक्ट में। अब इस आईडी का परपेंडिकुलर तो ये फेस ही हुआ ना, यहाँ पे मांगा है, डेटम ए ये ही है, डेटम ए के रेस्पेक्ट में इसकी जो परपेंडिकुलरिटी है, इसकी परपेंडिकुलरिटी कितनी हो सकती है, सिर्फ 20 माइक्रोन वेरी कर सकती है। इस तरह से इसकी सारी डायमेंशंस हो गई क्लियर। अगर आपको लगे वीडियो वैल्यूबल है, अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया, कुछ आपको सीखने को मिला, तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने जो दोस्त हैं, जो आपके दोस्त हैं जिनको ऐसी वीडियोज की जरूरत है, उनको कर दो शेयर। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.